हेलो व्यूअर्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Classic Kidz में। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम देखेंगे कि किस तरह बच्चों को शब्द निर्माण, वर्ड फॉर्मेशन सिखाया जाए। तो यहाँ पर पहले हम शुरू करते हैं दो अक्षरों वाले शब्द से। शब्दों को लिखने से पहले मेक श्योर कि बच्चों को अ से अह और क से श्र तक अच्छे से आता हो, क्योंकि इसकी सफिशिएंट प्रैक्टिस देने के बाद ही जो स्कूल में भी शब्द की तरफ बढ़ा जाता है। जब तक बच्चों को स्वर अ से अह और व्यंजन क से श्र में जितने भी वर्ण आते हैं, अगर उनकी पहचान अच्छे से नहीं होगी या फिर वो उनको प्रोनाउंस ठीक से नहीं कर पाएगा, तो शब्द जो है वो उसके लिए लिखना मुश्किल हो जाएगा। तो आपको ये देखना है कि बच्चे अच्छे से ये सारे जो वर्ण है, चाहे वो स्वर में आए चाहे वो व्यंजन में आए, वो उन्हें अच्छे से प्रोनाउंस कर सके और उन्हें लिख सके, पहचान सके। इसके लिए आप उसे डिक्टेशन भी दे सकते हैं, जैसे ए इमीडिएटली वो लिख पाए, इस तरह से उसकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि वो जब अ आ इ ई से शुरू करे तभी उसे पता चले कि हाँ ए कैसे लिखा जाता है और ओ के लिए कौन सी मात्रा आती है। तो ये चीज कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इसके लिए बार बार इसकी प्रैक्टिस देनी बहुत जरूरी है। सेम यही चीज जो है इस पर भी लागू होती है। व्यंजन में भी आप रैंडमली उसे कोई भी लेटर लिखने के लिए अगर आप बोलें तो वो उसे जल्दी से याद करे, रिकॉल करे और फटाक से उसे, जैसे ट आपने बोला है तो ट के बदले ऐसा ना हो कि वो ढ लिख दे, तो ट इस तरह से उसे जल्दी से लिखना आना चाहिए। तो ये स्वर और व्यंजन जब बच्चों को अच्छे से थरो हो जाएगा उसके बाद ही हम शब्द की तरफ बढ़ सकते हैं। इसके बाद देखते हैं किस तरह से दो वर्ण वाले शब्द कैसे बनाए जाते हैं और कौन-कौन से हैं। जब सबसे पहली बार शब्द से इंट्रोड्यूस कराया जाता है बच्चों को, तो इस तरह से बच्चों को लिखना हम बताएंगे। उस वक्त कोई मात्राएं नहीं होती हैं, सिर्फ दो व्यंजन मिलकर के या एक स्वर एक व्यंजन मिलकर के इस तरह के शब्द बनाए जाते हैं। तो यहाँ पे प्लस जरूर लिखें ताकि बच्चे को पता चले कि इन दोनों को जोड़ करके ये फल बना है, और इसे प्रोनाउंस भी कर करके जोर जोर से बच्चों को पढ़ने के लिए बोलिए। फ ल फल, न ल नल, ब स बस। और इस तरह से इतने सारे और भी दो वर्णों वाले या दो अक्षरों वाले शब्द, इतने सारे आप एक एक करके उसे प्रैक्टिस दे सकते हैं। इन सबको आप पहले तो जो फर्स्ट प्रैक्टिस होगी वो इसी तरह से बच्चों को ये दो शब्द, दो अक्षरों वाले शब्दों की प्रैक्टिस इसी तरह से प्लस लिख करके ही उन्हें कॉपी में करने के लिए दीजिए। यहाँ पर भी कुछ दो अक्षरों वाले शब्द हैं, खत, जल, जग, डर, थन, टब, नथ, मन, थक, घर, पथ, चल। तो इस तरह से ये प्रैक्टिस होने के बाद और ईच एंड एवरी लेटर जब बच्चा अच्छे से पढ़ने लगता है और कुछ जो ज्यादातर जो शब्द हैं उनके पिक्चर्स भी आप बना करके उन्हें बता सकते हैं। तो इसके बाद थोड़ी सी प्रैक्टिस हम देंगे वर्कशीट के थ्रू। तो आइए देखते हैं दो अक्षरों वाले जो ये शब्द हैं उनकी हम वर्कशीट किस तरह से बच्चों को करवा सकते हैं। इसके लिए भी काफी सिंपल वर्कशीट्स हम बना सकते हैं। जो शब्द हमने सिखाए हैं उन्हीं से रिलेटेड, जैसे टब है तो यहाँ पे बच्चा पढ़ेगा टब टब, इसे मैच करना है। घर घर, तो पहले उसे इन शब्दों को पढ़ने के लिए बोलिए और उसके अकॉर्डिंग वो पिक्चर खोजेगा और उससे उसे मैच करेगा। तो ये मैचिंग है, इसमें सिर्फ बच्चों को लाइंस खींच करके शब्द और पिक्चर को जोड़ना है। इसके बाद इस तरह से अब एक जो अक्षर है वो आप हटा दीजिए, पिक्चर यहाँ पर है, पिक्चर देख करके बच्चा आइडेंटिफाई करेगा कि ये यहाँ पर कौन सा अक्षर आएगा। तो जैसे फ ल, ड र, ह ल, द स, प ढ, चढ़, तो इस तरह से बच्चों को इस तरह से प्रैक्टिस आप वर्कशीट के थ्रू दे सकते हैं। तो वो और भी ज्यादा ये सारे जो वर्ड्स हैं उन्हें जानने लगेगा और उनका प्रोनाउंसिएशन भी वो अच्छी तरह कर पाएगा। अब जैसे ही ये टू लेटर वर्ड्स जो है, दो अक्षरों वाले शब्द खत्म हो जाते हैं या जितने भी आपको पढ़ाना है जैसे आपने पढ़ा दिया, उसके बाद इन्हीं वर्ड्स को यूज करते हुए हम बहुत छोटे छोटे सेंटेंसेस भी बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो आइए देखते हैं किस तरह के सेंटेंसेस हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने एक घर बनाया है, घर चल, ये बच्चों को पढ़ने के लिए बोलिए। यहाँ पे अभी लिखेगा नहीं बच्चा, सिर्फ पढ़ेगा। नल, जल भर, फल, फल चख, बस, बस पर चढ़, वन, वन चल, डर, डर मत। तो यहाँ पर जो दो अक्षरों वाले जो शब्द हैं उनसे आप इस तरह के बहुत सिंपल सेंटेंसेस बच्चों को करवा सकते हैं। इससे रिलेटेड फिर से आप वर्कशीट भी बच्चों को दे सकते हैं। तो आइए देखते हैं कौन सी वर्कशीट्स होंगी वो। जैसे मैंने एक यहाँ पे ग्लास बनाया है, उसमें पानी है, तो जल भर, यहाँ पर आप जल भर लिख सकते हैं। यहाँ पे वन, जैसे कि पेड़ों का झुंड बना हुआ है, तो यहाँ पे वन चल, बस, बस पर चढ़। अब ये है रास्ता है, इस सड़क के लिए दो अक्षरों वाले जो शब्द है वो पथ है, तो यहाँ पे पथ पर चल। यहाँ टब बना हुआ है, टब रख, डर मत। ये सीढ़ी बनी हुई है, छत पर चढ़। तो इस तरह से बहुत सिंपल सेंटेंसेस आप पिक्चर के थ्रू बच्चों को बता सकते हैं। एक दो बार की प्रैक्टिस के बाद बच्चे आसानी से ये करने लगते हैं। जैसे ही बच्चे दो अक्षरों वाले शब्द अच्छे से करने लगते हैं और इस तरह के छोटे सेंटेंसेस भी बच्चे करने लगते हैं, तो इसके बाद बारी आती है मात्राओं की, क्योंकि अब जो बच्चे शब्द सीखेंगे उनमें मात्राओं का प्रयोग उन्हें करना होगा। तो मात्राएं लगाने से पहले हमें मात्राओं की जानकारी बच्चों को देनी जरूरी है और हर स्वर के लिए कौन सी मात्रा होती है ये बच्चों को थरो करना बहुत ही जरूरी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे स्वर मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं और उसके सामने मैंने मात्राएं भी इसकी लिख दी हैं, कौन से स्वर की कौन सी मात्रा है। तो ये बच्चों को पहले तो आप पढ़ा सकते हैं और बच्चों को इस तरह से बार बार दिखाने से और बार बार प्रोनाउंस करने से बच्चे आसानी से इसे मेमोराइज कर लेंगे। तो ये मात्राएं जो है वो बच्चों को पहले याद करवानी है। अब इसे याद करवाने का तरीका ये है कि बार बार बच्चों को दिखाया जाए, लिखने के लिए दिया जाए, या इससे रिलेटेड सिंपल वर्कशीट्स आप दे करके बच्चों को ये मात्राएं जो है वो थरो कर सकते हैं। तो जैसे ही ये जो स्वरों की जो मात्राएं हैं ये जैसे ही बच्चे थोड़ा बहुत याद कर लेते हैं, उसके बाद उन्हें चेक भी करना जरूरी है कि हाँ बच्चों को सच में पर्टिकुलर स्वर की मात्रा उन्हें पता है या नहीं। तो इसे टेस्ट करने के लिए आप इस तरह की सिंपल वर्कशीट्स बच्चों को टेस्ट के रूप में दे सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे औ लिखा है और इसकी मात्रा कौन सी है, तो इस तरह से स्वर देखेंगे बच्चे और उससे रिलेटेड जो भी मात्रा है उसको वो मैच करेंगे। और ये काफी आसानी से बच्चे कर लेते हैं। परेशानी उन्हें सिर्फ बारहखड़ी में इन मात्राओं का प्रयोग करते वक्त आती है। तो ये मात्राएं जैसे ही बच्चों को याद हो जाती हैं, इस तरह की आप सिंपल जो टेस्ट शीट्स है या टेस्ट एक्सरसाइज है वो आप दे सकते हैं। यहाँ पर उन्हें मात्राएं लिखना है, ऊ है, बड़ा ऊ, ओ है, तो इस तरह से उनको लिखने के लिए बोलिए, सारी मात्राएं वो लिख करके दिखाएंगे। और इसके बाद एक और इसी तरह का सिंपल वर्कशीट है, यहाँ पे बच्चे आइडेंटिफाई करेंगे कि ओ जो दिया हुआ है इसमें से तीन ऑप्शंस में से कौन सी इसकी करेक्ट मात्रा है। तो अलग अलग तरह से इसी चीज को थोड़े अलग अलग वे में आप बार बार उसे टेस्ट कीजिए और अगर बच्चा सही करता है मतलब कि उसका जो कॉन्सेप्ट है मात्राओं का वो बिल्कुल क्लियर हो गया है। अब ये होने के बाद अब आती है बारी इन मात्राओं को व्यंजनों के साथ मिलाने की, व्यंजनों के साथ मिलाकर लिखने की और उसे उसी तरह से प्रोनाउंस करने की। अब यहाँ पर बच्चों को आप क ख ग घ से ही शुरू कीजिए, जिस तरह से व्यंजन शुरू होते हैं। सबसे पहला लेटर क है, तो पहले तो आपको लिख करके खुद ही बताना होगा। हाँ, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात है बच्चों का प्रोनाउंसिएशन। यहाँ पर आप उसे क, का, की, की, कु, कु इस तरह से ना पढ़ाएं, क्योंकि यहाँ पर वो फ्लो बच्चा सीख लेता है, लेकिन बाद में जब इंडिविजुअली आप उससे लिखने के लिए कहेंगे कि के लिखो तो उस फ्लो में उसे पता ही नहीं चलेगा कि के के लिए कौन सी मात्रा थी और कैसे लगा था, के की मात्रा कहाँ लगाई गई थी, कैसे लगाई गई थी। इसीलिए यहाँ पर एक एक जो अक्षर है, एक एक जो व्यंजन है, उसके साथ जो मात्राएं लगाई हुई हैं उसे आपको पढ़ करके बच्चों को बताना है और बच्चों को भी वही प्रैक्टिस दीजिए कि बच्चे उसको पढ़ें और साथ में किसकी मात्रा है वो भी वो बोलें। जैसे कि क, क में आ की मात्रा का, क में छोटी ई की मात्रा की, क में बड़ी ई की मात्रा की, क में छोटा ऊ की मात्रा कु, क में बड़े ऊ की मात्रा कु। तो यहाँ पर बच्चों को एक व्यंजन के साथ जो स्वर लगे हैं उन दोनों को बोलते हुए उस अक्षर को प्रोनाउंस करने के लिए कहिए। और जो आपने लिख करके यहाँ पे दिया है, पहले तो आप खुद ही उसे मात्रा के बारे में बताएंगे, उसके बाद जब एक बार इसे फिर से उसे रीराइट करने के लिए यहीं पर नीचे कहिए और उसे बोलिए, फिंगर रख करके वो इस तरह से एक एक को लिखेगा और बोल बोल के लिखेगा। क, क में आ की मात्रा का, क में छोटी ई की मात्रा की, क में बड़ी ई की मात्रा की। यहाँ पर फिंगर रखकर वो उसे देख देख कर और प्रोनाउंस करके वो इसे यहाँ पे लिखेगा। तो इस प्रैक्टिस के बाद ये जो प्रैक्टिस है आपको रिपीटेडली बच्चों को क से श्र तक जितने भी व्यंजन आते हैं धीरे धीरे सबको देना है, क्योंकि एक बार तो ये पॉसिबल नहीं है कि बच्चा सारे जितने भी व्यंजन हैं उनकी मात्राएं वो लगाकर लिख पाए। तो एक दिन में जो क वर्ग है, च वर्ग है, क वाली जो लाइन है वो क ख ग घ और च छ ज झ, इस तरह से एक एक दिन एक एक चीज को लेकर के आप एक एक लाइन को लेकर के उसे प्रैक्टिस दे सकते। उसी तरह से यहाँ पर जैसे अब रिपीटेड बच्चों को एक ही जो अक्षर है, एक ही व्यंजन है, बार बार लिखना है, तो थोड़ा सा एक इजी इस चीज को बनाने के लिए और बच्चों का इंटरेस्ट भी इसमें रहे, ऐसा ना हो कि रिपीटेड उसी चीज को लिखने में बच्चे बोर हो जाएं या ऊब जाएं या लिखना ना चाहें, तो इसलिए थोड़ा सा काम आप खुद भी अगर ट्वेंटी परसेंट काम उन्हें करके दे देंगी तो उनको भी लगेगा कि हाँ बस मात्राएं डालनी है और प्रोनाउंस करना है। तो इस तरह से मैंने ख भी पूरा लिख दिया है, ग भी थर्टीन ग भी लिख दिया है ताकि वो पूरी तेरह मात्राएं इसमें डाल सके। तो यहाँ पर बच्चों को बोलना भी सिखाइए और साथ में प्रोनाउंस करते हुए मात्राएं डालना आप सिखाइए। ख में आ की मात्रा खा, ख में छोटी ई की मात्रा खी, ख में बड़ी ई की मात्रा खी। तो इस तरह से बच्चे इसको लिखेंगे। हाँ, उसके बाद ये कंप्लीट करने के बाद बच्चों को ये जो है एज सच यहाँ पर फिर से कॉपी करना है। तो यहाँ पर फिर से वो प्रोनाउंस करते हुए कॉपी करेंगे तो बहुत आसानी से ये सारी चीजें वो याद कर लेंगे। उसी तरह से ग वाली भी वही प्रैक्टिस है, ग के लिए भी वही प्रैक्टिस बच्चों को करना है। और क ख ग हो गया और उसके बाद घ के लिए भी वही प्रैक्टिस करना है। हो सकता है ये क ख ग घ एक दिन में बच्चे ना कर पाए तो एट अ टाइम आप दो व्यंजन लेकर के बच्चों को प्रैक्टिस करवाइए। और सबसे मेन चीज है इसमें प्रोनाउंसिएशन। प्रोनाउंसिएशन उसे आना चाहिए कि मात्राओं के साथ कैसे वो पर्टिकुलर जो व्यंजन है वो कैसे प्रोनाउंस किया जाएगा। और उसके बाद फिर से इससे रिलेटेड आप वर्कशीट्स बच्चों को दे सकती हैं। जैसे क से रिलेटेड जो है वो यहाँ पर, यहाँ पर देखिए क से रिलेटेड जो वर्कशीट है वो इस तरह से है। कुछ जो अक्षर हैं वो मैंने मात्राओं के साथ लिख दिया है और कुछ अक्षर बच्चे लिखेंगे। उसी तरह से ख के लिए भी है, ख में भी यहाँ पे मैंने कुछ लिखा हुआ है, कुछ बच्चों को खुद लिखना है। ग में भी उसी तरह से है और घ में भी उसी तरह से है। तो इस तरह की प्रैक्टिस अलग-अलग तरीके से जब बच्चों को आप प्रैक्टिस देते जाएंगे, एक ही चीज रिपीटेडली बच्चों को बताई जाएगी। हाँ, ये चीज है कि बारहखड़ी जब आप सिखा रही हैं तो इसे स्किप ना करें। ये ना हो कि एक दिन आपने सिखाया, दो दिन बीच में फिर नहीं पढ़ा बच्चा, तो वो उसके दिमाग से फिर वॉश आउट हो जाएगा। तो इसीलिए इसमें थोड़ा कंटिन्यूटी रखें। जब बारहखड़ी आप शुरू कर रहे हैं तो एक हफ्ते कम से कम, अगर सुबह शाम बच्चा ना भी पढ़े तो कम से कम शाम के समय एक घंटा जरूर इसमें टाइम लगाए। तो वो जो कंटिन्यूटी बनी रहेगी उससे भी ये बच्चे बहुत जल्दी बारहखड़ी की मात्राएं जो है वो और उसका प्रोनाउंसिएशन अच्छे से सीख जाएंगे। तो I hope friends आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी यूजफुल होगा और इस तरह से आप बच्चों को बारहखड़ी भी आप आसानी से सिखा पाएंगे और इस प्रैक्टिस से आपके बच्चे आसानी से टू लेटर वर्ड्स भी सीख जाएंगे, उनके छोटे सेंटेंसेस भी सीख सकते हैं, साथ में व्यंजनों के साथ ये जो बारहखड़ी की मात्राएं हैं वो भी बच्चे आसानी से सीख सकते हैं। तो इसी तरह से आप भी बच्चों को प्रैक्टिस दे करके बारहखड़ी जरूर सिखाएं। तो अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके कमेंट्स का भी मुझे बेसब्री से इंतजार रहेगा। इसी तरह के एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए थैंक यू।